नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम एक pharma स्टॉक, बहुत छोटा pharma स्टॉक है, उसके बारे में बात करेंगे, क्योंकि इसका जो चार्ट जैसा बनता जा रहा है वो चार्ट हमें बहुत अच्छा लग रहा है, इसलिए सोचा आपके लिए इसके ऊपर एक वीडियो बनाया जाए। और morepen lab के बारे में बात करें तो आज की डेट में जिस दिन हम ये वीडियो बना रहे हैं उस दिन इसके स्टॉक का भाव चालीस रुपए के पास में, और अगर हम इसके मार्केट कैप की बात करें तो लगभग अट्ठारह सौ करोड़ रुपए इसका मार्केट कैप है। दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन की मकसद से बनाया जा रहा है, खरीदारी बिकवाली करने की कोई राय नहीं है। जो भी आपको करना है अपने वित्तीय सलाहकार की राय लेकर ही करें। हम इसके सिर्फ चार्ट की एनालिसिस कर रहे हैं, एजुकेशन की मकसद से बना रहे हैं कि किस तरह का चार्ट इसके अंदर हमें लग रहा है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारे पास में morepen lab का एक WEEKLY CHART है, और अगर हम WEEKLY CHART पे देखें तो जब कोविड के दौरान मार्केट में गिरावट आई थी उस समय इसने लगभग ये सात रुपए के आसपास इसका स्टॉक का भाव था। अगर वहां से बात करें आज की डेट में ये चालीस रुपए के पास में पहुंच चुका है, और अगर आप प्राइस एक्शन के हिसाब से देखें तो हमारा morepen lab लगातार हायर हाई व हायर लो बनाते हुए चल रहा है। आप देख सकते हैं इसका एक प्राइस एक्शन है। और साथ में अगर हम इस चार्ट को WEEKLY CHART तो देख ही रहे हैं और छोटा करेंगे तो देखिए आपको एक पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, इसमें एक ROUNDING PATTERN, ठीक है। और यहाँ पे जो ROUNDING PATTERN बनना स्टार्ट हुआ था वो था हमारा फोर्टी फोर का, फोर्टी फोर का लेवल, चौवालीस रुपए का लेवल। और यहाँ से देख सकते हैं एक शानदार क्लासिक ROUNDING BOTTOM PATTERN बन रहा है इसमें, देखिए आपके सामने। इससे साधारण शानदार उदाहरण आपको ROUNDING PATTERN का कोई मिल ही नहीं सकता, ठीक है। अब इसके लिए जो रेजिस्टेंस का लेवल है वो हमारा ये फोर्टी फोर रुपए का है, ठीक है। यही नहीं है कि इसने ये पहली बार ROUNDING BOTTOM PATTERN बनाया, इससे पहले इसने जब भी है हमेशा ROUNDING BOTTOM PATTERN ही बनाते हुए आया है। अब जरा देखें, एक ROUNDING BOTTOM PATTERN इसका ये रहा और इसके अंदर ये दो साल का लगभग समय लेता है। साथ में अगर देखें तो देखिए छोटे-छोटे ROUNDING BOTTOM PATTERN ये रहे, एक ROUNDING BOTTOM ये रहा, ठीक है। तो कुछ इसका जो price and action, price action हमें ये बता रहा है कि हमारा morepen lab का स्टॉक है वो ROUNDING PATTERN बनाते हुए चल रहा है। अब जरा इस चार्ट को हम क्या थोड़ा बड़ा टाइम फ्रेम देख रहे हैं, ठीक है। तो हम इस चार्ट को क्या करेंगे, MONTHLY CHART करके देखते हैं, जब आपको समझ में आएगा कि हमारा morepen lab का स्टॉक क्या कहता है। अब देखिए दोस्तों, हमने ये चार्ट कर दिया एक MONTHLY CHART, और MONTHLY CHART पे देखिए आपको ROUNDING BOTTOM PATTERN हमारा, देखिए एक ROUNDING BOTTOM हमारे पास में ये रहा, ठीक है। चार साल के में ये पैटर्न हमारा कंप्लीट हुआ है। उसके बाद देखिए दो हज़ार सात से फिर से ये ROUNDING BOTTOM इसका पैटर्न बना है और दो हज़ार सोलह में ये कंप्लीट हुआ है। इसके बाद फिर से हमारा ये पैटर्न रहा ROUNDING BOTTOM, और इसके बाद एक ROUNDING BOTTOM PATTERN हमारा ये रहा। इस तरह से देखें तो दो हज़ार तीन या चार से लेके अब तक हमारा morepen lab ने चार बार ROUNDING PATTERN ये बना चुका है। और अब इसमें मैं एक TREND LINE बनाऊंगा जिससे आपको नजर आएगा कि इस TREND LINE का हमेशा morepen का लैब का स्टॉक हमेशा एक रेजिस्टेंस लेते हुए चलता है।
तो देखिए दोस्तों, चार्ट के अंदर हमने एक ब्लू कलर की ट्रेंड लाइन बना दी है और ये ट्रेंड लाइन इसके लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। जब भी हमारा, देखिए दोस्तों, अगर मैं WEEKLY CHART को दिखाऊंगा ना तो थोड़ा आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए थोड़ा क्या हमारे पास में जो चार्ट है ना वो थोड़ा बड़ा है, समय अवधि बड़ी है, इसलिए WEEKLY CHART पे भी ये थोड़ा अच्छी तरह से समझ में नहीं आ पाएगा। इसलिए देखिए monthly CHART किया है। अब monthly CHART के अंदर देखें आप तो जब भी स्टॉक हमारा इसी ट्रेंड लाइन के पास आता है हमेशा रेजिस्टेंस लेके यहाँ से गिरता है। देखिए सेकंड टाइम हमारा ये रहा, इसके बाद अगली बार ये आया है हमारे पास में जनवरी 2016 के अंदर, उस समय भी इसी ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस लेके ये नीचे गिरा है। इसके बाद तीसरी बार जब स्टॉक आया हमारा तो लगभग चार महीने तक इसने हमारा दिसंबर, जनवरी 18, फरवरी 18, 19 और ये मार्च 18 के दौरान चार महीने तक लगातार इसी का रेजिस्टेंस लेता रहा, लेकिन इसे क्रॉस नहीं कर पाया। दोबारा स्टॉक फिर से हमारा इसी लेवल के पास में पहुंच रहा है। ठीक है, आपको वेट करना है, इंतजार करना है। अगर ये ट्रेंड लाइन हमारी ब्रेक हो जाती है तो निश्चित तौर पे दोस्तों कह सकता हूं morepen lab का जो स्टॉक है यहाँ से बड़े रिटर्न दे सकता है। ये जो चार्ट देख रहे हैं ये हम एक नॉर्मल चार्ट देख रहे हैं। अगर मैं इसको लॉग स्केल चार्ट करूंगा तो यहाँ पे जो है ना ये आपको और अच्छी तरह से ये ट्रेंड लाइन बनती हुई नजर आएगी। तो देखिए दोस्तों, इस चार्ट को हमने कर दिया लॉग स्केल चार्ट और यहाँ पे आपको एक चार्ट पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। इस चार्ट पैटर्न को बोलते हैं हम इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर। और ये जो ट्रेंड लाइन है ये पहले जो नॉर्मल चार्ट देख रहे थे उससे भी और अच्छी तरह से हमें दिखाई दे रही है चार्ट के अंदर। अगर हम देखें तो ये हमारा देखिए एक शोल्डर हमारा, एक मिनट दोस्तों, ठीक, एक शोल्डर हमारा ये हो गया, इसके बाद ये पूरा हेड हो गया हमारा, ठीक है, और दूसरा शोल्डर हमारा ये बन गया है। इस तरह से ये पैटर्न एक monthly CHART के अंदर inverted head and shoulder pattern बन चुका है। और जैसे ही यहाँ से ब्रेकआउट होगा निश्चित तौर पे दोस्तों कह सकता हूं हमारा morepen lab का स्टॉक यहाँ से बड़ा रिटर्न दे सकता है। साथ में देखिए चार्ट ही नहीं है, इसके जो फंडामेंटल है ना वो भी इस चार्ट के साथ फॉलो कर रहे हैं। फंडामेंटल इसके धीरे धीरे सुधरते जा रहे हैं, ठीक है, जो कंपनी अब अच्छा करती जा रही है। तो दोस्तों हमारी तो यही राय है, अगर हमारा स्टॉक morepen lab का स्टॉक यहाँ से ब्रेकआउट देता है तो निश्चित तौर पे आप इस स्टॉक के अंदर खरीदारी करने की सोच सकते हैं। जो इसका रेजिस्टेंस का लेवल है वो 44 का है और साथ में ट्रेंड लाइन भी है, दोनों चीज हमारी एक साथ आ रही है और यहाँ से ब्रेकआउट होने के बाद स्टॉक निश्चित तौर पे ऊपर की तरफ जा सकता है। अब इसके हम कुछ फंडामेंटल देख सकते, देख लेते हैं कि किस तरह से इसका स्टॉक का फंडामेंटल है।
देखिए दोस्तों, अगर हम फंडामेंटल की बात करें तो स्टॉक का देखें, ये हम इसका एक तिमाही रिजल्ट देख रहे हैं। इस तिमाही के अंदर 24 करोड़ का प्रॉफिट है, उससे पिछली तिमाही के अंदर 27 करोड़ का प्रॉफिट है और 2019 के अंदर 18 के अंदर ये देखें तो 2 करोड़ का प्रॉफिट, 7 करोड़ का प्रॉफिट, यहाँ पे देखें तो 9 करोड़ का प्रॉफिट, इसके बाद 8 करोड़ का प्रॉफिट, 6 करोड़ का प्रॉफिट। लेकिन पिछले तीन तिमाहियों से देख लें सबसे ज्यादा प्रॉफिट पिछले तीन तिमाहियों से आ रहा है इसके अंदर। जून 20 के अंदर आया 19 करोड़ का प्रॉफिट, सितंबर 20 के अंदर आया 27 करोड़ का प्रॉफिट और पिछले क्वार्टर के अंदर आया 24 करोड़ का प्रॉफिट। साथ में जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो भी बढ़ता जा रहा है और कंपनी का जो मार्जिन है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है, वो भी 10% पे इसने लगातार पिछले तीन तिमाहियों से बना के रखा हुआ है। अगर दोस्तों हम सालाना देखें तो सालाना में देखें कि कंपनी का 2014 तक कंपनी लॉस के अंदर थी। 2014 के अंदर 3 करोड़ का लॉस, 2013 के अंदर 21 करोड़ का लॉस, 2012 के अंदर 24 करोड़ का लॉस, 2011 के अंदर 47 करोड़ का लॉस, ठीक है। 2010 में भी कंपनी लॉस में थी, 2009 में भी कंपनी लॉस में थी। इसके बाद 2015 से इसका प्रॉफिट बढ़ना चालू हुआ है और आप देख सकते हैं कि 2014 के अंदर जहां 3 करोड़ का लॉस था, 15 के अंदर कंपनी ने 2 करोड़ का प्रॉफिट किया है, 16 के अंदर 13 करोड़ का प्रॉफिट, इसके बाद 17 के अंदर 24 करोड़ का प्रॉफिट, 18 के अंदर 30 करोड़ का, एफ आई नाइनटीन के अंदर 29 करोड़ का और एफ आई ट्वेंटी के अंदर 34 करोड़ का और अब तक 81 करोड़ का प्रॉफिट कर चुकी है। तो दोस्तों आप खुद देख सकते हैं कि 5 साल के अंदर कंपनी कहाँ पे थी और 5 साल के बाद हमारा morepen lab का स्टॉक जो फंडामेंटल के हिसाब से कंपनी का प्रॉफिट कहाँ पे पहुंच चुका है। सेल्स की बात करें तो 2015 के अंदर 400 करोड़ रुपए की जो टोटल बिक्री थी वो बढ़ के 1100 करोड़ रुपए की हो चुकी है, जो डबल से भी ज्यादा है। तो जैसा चार्ट हमें दिखा रहा है सेम टू सेम हमें फंडामेंटल भी दिखा रहे हैं, ठीक, क्योंकि हमारे फंडामेंटल कंपनी के सुधरते जा रहे हैं। इसलिए दोस्तों इस शेयर के ऊपर आपको जरूर नजर बना के रखनी चाहिए और अगर यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो निश्चित तौर पे यहाँ से ये ऊपर की तरफ जा सकता है। और कंपनी के ऊपर हम कर्ज की बात करें तो सिर्फ 16 करोड़ रुपए का इसके पास कर्ज रह चुका है, जो पिछले तिमाही के पिछले साल के अंदर 133 करोड़ रुपए का कर्ज था वो घट के सिर्फ 16 करोड़ का रह गया है। साथ में अगर हम देखें एफ आई की तो एफ आई ने इसमें 0.76% का हिस्सा खरीद रखा है और प्रमोटरों का 34.54% का हिस्सा है। तो दोस्तों इस तरह से morepen lab का स्टॉक हमें अच्छा लग रहा है क्योंकि चार्ट भी इसके बहुत अच्छे लग रहे थे, इसलिए हमने फंडामेंटल भी देखने की कोशिश करी कि क्या फंडामेंटल भी कुछ सुधार हो रहा नहीं हो रहा, वो आपने खुद ने देख लिया। तो इस स्टॉक को जरूर अपने वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करिए। जो हमारी ट्रेंड लाइन अभी हमने आपको बताई थी, जैसे ही वो ब्रेक हो जाएगी तो निश्चित तौर पे आप इस स्टॉक को खरीदारी करने की सोच सकते हैं। फिर बता दोस्तों, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन के मकसद से, जो भी कुछ आपको करना है वित्तीय सलाहकार की राय लेकर जरूर करें। बाकी आप सभी का हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।